Narendra modi ने कहा कि भारत की महिलाओं के पास काफी सोना होता है। Congress की सरकार आ गई तो महिलाओं के मंगलसूत्र भी छीन लेगी और मुसलमानों में बांट देगी। देखिए, राजनीति में तो इस झूठ के फायदे नुकसान हैं ही, लेकिन modi ने ये बयान बेहोशी में दिया, ये झूठ बेहोशी में बोला, या इसके पीछे मुद्दा विहीन bjp की कोई बड़ी रिसर्च है? आज इसी को समझेंगे। दोस्तों, आंकड़ों से समझें तो देश की महिलाओं के पास काफी सोना है, काफी संपत्ति उनके नाम है। सेविंग्स करने की प्रवृत्ति महिलाओं में ज्यादा होती है। क्या इस बार modi हिंदू महिलाओं को मुसलमानों से डराकर वोट लेना चाहते हैं? आज इसे समझेंगे। दोस्तों, वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल की रिपोर्ट बताती है कि भारत में महिलाओं के पास करीब इक्कीस हजार टन सोना मौजूद है और अगर इसकी कीमत निकाली जाए तो आंकड़ा सौ लाख करोड़ के आसपास बैठता है। अब बड़ी बात यह है कि भारतीय महिलाओं के पास दुनिया में सबसे ज्यादा सोना है। दुनिया के टॉप फाइव बैंकों के पास भी जितना गोल्ड रिजर्व नहीं होगा, उससे ज्यादा सोना तो भारत की महिलाओं ने अपने पास रखा हुआ है। अब समझने वाली बात यह भी है कि भारत के लोगों में निवेश करने की पुरानी आदत है, वहां भी बैंक से ज्यादा लोग सोने में निवेश करते हैं। एक रिपोर्ट बताती है कि भारत में इस समय लोगों के पास मौजूद सोने में अस्सी फीसदी गहनों के रूप में है, यानी कि भारतीय महिलाएं सोने के गहने बड़ी मात्रा में अपने पास रखती हैं। भारत जैसे देश में त्योहार और दूसरे सांस्कृतिक कार्यक्रमों की वजह से भी सोने के गहनों को खास प्राथमिकता दी जाती है। उन्हें लेकर एक भावनात्मक माहौल भी महिलाओं के बीच रहता है। इसी वजह से modi ने भी Congress के मैनिफेस्टो के सहारे महिलाओं के मंगलसूत्र का झूठ बोल दिया। modi को मालूम है कि मंगलसूत्र बोलने से महिलाएं थोड़ी ज्यादा जल्दी प्रभाव में आ जाएंगी या फिर डर के घेरे में आ जाएंगी, क्योंकि मंगलसूत्र का अर्थ उनके पति के प्राणों से भी जुड़ा होता है। सोने को लेकर एक आंकड़ा ये भी है कि भारत के मंदिरों के पास ढाई हजार टन से भी ज्यादा का गोल्ड मौजूद है। केरल पद्मनाभ स्वामी मंदिर में तेरह सौ टन सोना है। तिरुपति मंदिर के पास ढाई सौ से तीन सौ टन सोना है और तिरुपति मंदिर में तो सौ किलो सोना चढ़ावे के रूप में भी आता रहता है। अगर कहा जाए कि भारत को सोने से बहुत लगाव है, इसीलिए भारत अंग्रेजों के समय सोने की चिड़िया कहलाता था। पिछले छह सालों में ही सोने की खपत में भी बहुत बड़ा इजाफा देखने को मिला है। जो आंकड़ा कोरोना काल के दौरान चार सौ पैंतालीस टन चल रहा था, अभी वो सात सौ निन्यानवे टन तक पहुंच चुका है। और बड़ी बात यह भी है दोस्तों कि आज़ादी के बाद से सोने का भाव तो लगातार बढ़ता गया है, लेकिन डिमांड में कमी देखने को मिली है। नवासी रुपए से शुरू हुआ सोने का भाव अब सत्तर हजार के पार जा चुका है, लेकिन आज भी सोना लोगों की पहली पसंद बना हुआ है। अगर कोरोना काल से पहले चले जाएं तो दो हज़ार उन्नीस में तो एक समय ऐसा आ गया था जब भारत के पास अमेरिका के गोल्ड ट्रेजरी से भी तीन गुना ज्यादा सोना पड़ा हुआ था। वैसे सोने के मामले में तो भारत सबसे आगे है। महिलाओं को लेकर एक और बड़ा दिलचस्प आंकड़ा है, वो भी आपको बताती हूँ, और ये आंकड़ा है प्रॉपर्टी को लेकर।
जी हाँ, जहां ये कहा गया है कि देश में बड़े स्तर पर जो जमीन या फिर प्रॉपर्टी होती है वो सब भी महिलाओं के नाम ही होती हैं। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे की रिपोर्ट बताती है कि देश में सैंतीस प्रतिशत महिलाओं के पास घर या जमीन मौजूद है। कंसल्टेंसी फर्म एनारॉक के मुताबिक तो वर्तमान में कुल सतहत्तर फीसदी घर अभी भी महिलाएं ही खरीद रही हैं। वहीं रियल एस्टेट खरीदने के मामले में भी अब चौहत्तर प्रतिशत फैसले आधी आबादी द्वारा ही किए जा रहे हैं। एक रिपोर्ट तो ये भी बताती है दोस्तों कि महिलाओं के घर खरीदने के मामले में लद्दाख सबसे आगे है। यहाँ ज्यादातर आवास महिलाओं के नाम पर ही चल रहे हैं। अब अगर सोचा जाए तो ये वर्ग काफी बड़ा है, जाति धर्म से ऊपर उठकर ये वोट करने की क्षमता रखता है और इसी वजह से modi ने मंगलसूत्र और संपत्ति पर झूठ बोल दिया। अगर महिलाओं को लगेगा कि उनके नाम पर मौजूद घर और उनके जेवर Congress लेकर मुसलमानों को दे देगी तो महिलाएं Congress को वोट नहीं देंगी। एक झूठ बोलकर modi देश की आधी जनसंख्या पर निशाना लगा रहे हैं, लेकिन सोशल मीडिया के दौर में modi का ये झूठ भी नाकाम हो गया। नमस्कार।